Hello and welcome my YouTube channel और आप हैं Husain Sir के साथ। गाइस ये हमारी Photoshop की ट्रेनिंग सीरीज चल रही है और आज हम Edit Menu के दो और ऑप्शन पढ़ेंगे। देखिए वो कौन कौन से ऑप्शन है। देखिए यहाँ पर है, एक तो है देखिए Auto Align Layers और दूसरा है Auto Blend Layers. इन दोनों को अच्छी तरह से पढ़ेंगे और देखेंगे इनके प्रैक्टिकल्स करके। चलिए शुरू करते हैं। Welcome back. तो गाइस देखिए ऑटो अलाइन लेयर के लिए मैंने यहाँ पर कुछ फोटो चुने हैं। देखिए एक फोटो तो ये चुना है जिसमें देखिए मैं बैठा हूँ और मेरे बराबर में सफ़ी भाई बैठे हैं और ये फोटो जो खींचा है गुलाम रसूल ने खींचा है। ऐसे ही देखिए दूसरा फोटो है जिसमें देखो गुलाम रसूल और सफ़ी भाई बैठे हैं और ये फोटो मैंने खींचा है। अब देखिए लोकेशन सेम है और सफ़ी भाई भी वहीं बैठे हैं, लेकिन मैं और वो देखो दोनों लोग यहाँ पर चेंज हो रहे हैं। देखो ठीक है, दो फोटो है ये। और अब हम इन दोनों फोटो से एक फोटो बनाएंगे ऑटो align को यूज करके। चलिए चलते हैं Photoshop में और देखते हैं। तो आज देखिए मैंने यहाँ पर Photoshop खोल ली। अब मैं उन दोनों फोटो को एक ही फाइल के अंदर लेकर आता हूँ। तो चलिए उसके लिए हम क्या करते हैं, फाइल में चलते हैं और फाइल में जाने के बाद यहाँ पर स्क्रिप्ट को यूज करते हैं, स्क्रिप्ट, और देखो यहाँ पर load file into stock use करते हैं। और देखिए यहाँ पर हम फाइल को ब्राउज करते हैं। ब्राउज कौन कौन सी फाइल हमें इंपोर्ट करनी है वो हम बताएंगे। देखो मुझे ये फाइल इंपोर्ट करनी है और देखो ये फाइल इंपोर्ट करनी है, दो फाइलें मुझे लेनी है जो मैंने अभी आपको बताए थे दोनों फोटो। और मैं इसको ओके करता हूँ। ओके करने के बाद देखिए यहाँ से ओके करते हैं। अब देखो ये दोनों फोटो यहाँ पर खुल जाएंगे, एक ही फाइल के अंदर अलग अलग लेयर बन जाएंगी। देखो देखो दोनों लेयर बन गई अलग अलग, देख रहे हैं। अब मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ। अब देखो यहाँ पर एक फोटो तो ये है और दूसरा फोटो देखो ये है, देखो दूसरा फोटो ये है और एक फोटो ये है। इसमें थोड़ा सा कैमरा भी हिला है, देखो कैमरा भी अलग अलग जगहों पर देखो थोड़ा, लेकिन लोकेशन वही है, सेम लोकेशन है और सफ़ी भाई भी वही है, ठीक है। अब देखो इनको दोनों फोटोज को यानी दोनों layers को हम एक साथ align करते हैं Auto Align लेयर से। तो इन दोनों को सेलेक्ट कर लेते हैं, शिफ्ट दबा के दोनों सेलेक्ट कर लिए। और इसके बाद हम जाते हैं देखिए यहाँ पर एडिट में और यहाँ करते हैं ऑटो अलाइन लेयर। जैसे ही हम ऑटो अलाइन लेयर करेंगे तो देखो यहाँ पर इसका डायलॉग बॉक्स खुल गया, पॉपअप खुल गया। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले लिखा है प्रोजेक्शन। अब देखो प्रोजेक्शन किस किस तरह से होता है ये सब इसमें ऑप्शन दिए हैं। सबसे पहले ऑटो है। ऑटो का मतलब है किसी भी तरह का प्रोजेक्शन हो ऑटोमेटिक एडजस्ट करेगा, ठीक है। दूसरा है देखो पर्सपेक्टिव। अगर कोई पर्सपेक्टिव है कुछ भी तो वो पर्सपेक्टिव के हिसाब से यहाँ पर एडजस्ट करेगा। ऐसी कोलाज है, सिलेंड्रिकल शेप है या फिर स्फेरिकल शेप है या रिपोजिशन शेप है, तो शेप किसी भी तरह की हो अगर आपको पता है तो तो आप इसमें क्लिक करें। अगर आपको पता नहीं है कि ये शेप किस तरह की है, चाहे जैसी भी शेप हो वो align कर दे, यानी अलाइनमेंट कर दे लेयर को, तो उसके लिए आप ऑटो कर दें। तो यहाँ पर मैंने ऑटो किया हुआ है। ऑटो का मतलब हो गया सभी तरह जितनी भी तरह के यहाँ पर अलाइनमेंट प्रोजेक्शंस दिए हैं वो सब ऑटो करेगा, ठीक है। इसके अलावा देखो यहाँ पर लेंस करेक्शन है। लेंस करेक्शन में देखो विग्नेट रिमूवल है। विग्नेट रिमूवल क्या है, ये आपका लेंस करेक्शन यानी कलर करेक्शन के लिए है, कलर करेक्शन के लिए। अगर आप इसको क्लिक करते हैं तो आप कलर करेक्शन और एडवांस लेवल पे कर पाएंगे। या फिर ज्योमेट्रिकल डिस्टॉर्शन, ज्योमेट्रिकली डिस्टॉर्शन मतलब है कि अगर कोई फोटो थोड़ा ऊंचा नीचा हो, ऊपर नीचे हो या राउंडेड हो तो उसको भी ये डिस्टॉर्ट कर सके, डिस्टॉर्ट करके align कर दे। तो ये भी आप ऑन कर सकते हैं, ऑन कर भी सकते हैं या ऑफ भी कर सकते हैं, इनसे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि अभी हमारी जो फाइल है वो दोनों बिल्कुल स्ट्रेट है, सीधी है। अगर आप ऑन कर देंगे तो भी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो मैंने अभी इनको ऑन कर दिया और ओके करते हैं। देखो ओके करने के बाद देखो क्या होता है, देखो ये align करेगा, दो तीन सेकंड के अंदर ये align करके आपको दे देगा। देखो अब आप देखिए, देखो यहां से पहली लेयर देखो, ये ये देखो नीचे वाली लेयर ये हो गई, अब देखो ऊपर वाली ये है, देखो देख रहे हैं, देखो सफी भाई को बिल्कुल align कर दिया, पीछे की जो बैकग्राउंड थी उसको align कर दिया, लेकिन देखिए ये जो है थोड़ा सा नीचे किया इसने, नीचे वाला, और देखो ऊपर वाला ये है, देखो तो align हो गया प्रॉपर। अब देखो जब प्रॉपर align हो गया तो अब ऊपर वाली लेयर में, जो ऊपर वाली लेयर है इसमें लेयर मास्क करके हम यहां पर उसको लेके आ सकते हैं जो फोटो मुझे लाना है। यहाँ पर लेयर मास्क ऑन कर दें और लेयर मास्क ऑन करके यहां से ब्रश ले लें और ब्रश लेने के बाद ब्लैक कलर रहने दें और देखो यहां पर चलाएं ऐसे, देखो इस तरह से, यानी पीछे की जो इमेज है, पीछे का जो बैकग्राउंड है वो तो सेम ही है, बस इसको ऐसे चलाना है आपने, देखो इस तरह से, देखो ये हमने चलाया, देखो ऐसे, और देखो इस तरह से ये फोटो देखो बन गया, तीनों का एक साथ फोटो बन गया। अब आप इसको मर्ज कर सकते हैं, कंट्रोल शिफ्ट ई दबाकर कंप्लीट मर्ज कर सकते हैं, ये एक फोटो बन गया। आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं, फोटो बना सकते हैं। तो ये देखिए आपको ये जो फोटो है ये हमारा दो फोटो अलग अलग थे, उसको हमने दोनों फोटो को मर्ज करके ये इस तरह से फोटो बनाया। तो एक ही जगह के फोटो होने चाहिए, बस इतना ध्यान रखना है कि 40% एरिया मैच करता हो दोनों फाइलों का, यानी दोनों जो फोटो हैं, दोनों जो फाइलें हैं उनका 40% एरिया मैच करता हो, बाकी का 60% एरिया मैच चाहे ना करता हो, और वो align कर देगा। बात समझ गए? तो इस तरह से हम करते हैं Auto Align लेयर। अब इसका एक एग्जाम्पल और आपको दिखा देता हूं। चलो मैं इसको क्लोज कर रहा हूं और Photoshop को मिनिमाइज कर देते हैं। इसके बाद देखिए यहां पर चलते हैं और देखिए ये हमारे पास जो फोटो थे ये है। देखो मैंने अभी और फोटो इसमें रखे हुए हैं, देखो मैं आपको दिखाता हूं। देखो इसमें ये तीन फोटो, देखो एक तो ये फोटो है और देखो एक ये फोटो है और देखो एक फोटो, एक ही जगह के तीन फोटो भी है मेरे पास। देखो जैसे पेनोरमा नहीं होता, पेनोरमा बहुत लंबा अगर फोटो हो, बहुत लंबा चौड़ा फोटो हो तो उसको दो तीन बार में आप खींच लें और दो तीन बार में खींचने के बाद उसको आप Auto Align लेयर कर सकते हैं यहाँ पर लाकर। देखो एक तो ये हो गया, देखो एक फोटो ये हो गया, एक देखो ये फोटो हो गया। ये बहुत लंबा फोटो है, तीनों फोटो इसके अलग अलग हैं। अब ये तीनों फोटो को मैं वहां पर ले चलता हूं और Auto Align करके आपको दिखाता हूं। चलिए मिनिमाइज करते हैं, Photoshop खोलते हैं और यहां पर फिर से हम वही करते हैं, स्क्रिप्ट में लोड फाइल इनटू स्टॉक हम करते हैं, तीनों एक ही लेयर पे हमें चाहिए। तो इसके बाद देखिए मैंने यहां पर इसको लिया, देखो ऐसे, और लेने के बाद देखो इसको ओके करते हैं। ओके करने के बाद देखो यहाँ पर जाते हैं अब देखो ये तीनों layers पे अलग अलग photo आ गए। देखो पहला photo, दूसरा photo, तीसरा photo देखो आ गए। अब क्या करते हैं, देखो ये जो photo है इसको इन तीनों layers को हम सेलेक्ट करते हैं ऐसे, तीनों लेयर सेलेक्ट कर ली शिफ्ट प्रेस करके, और उसके बाद हम चलते हैं एडिट में और यहाँ पर करते हैं auto align layers. Auto align layers करने के बाद सिर्फ अपने ऑटो करना है और ओके करना है। जैसे ही ओके करेंगे तो देखो ये कैनवस का साइज भी बढ़ा देगा। देखो आप, देखो इसने कैनवस का साइज भी बढ़ा दिया। देखो ये photo तीनों एक बना दी इसने, लेकिन देखो ये क्या है, photo एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए हैं। देखो मैं आपको दिखाता हूँ, देखो ये, देखो यहाँ तक है photo, अब देखो ये आगे तक है। देखो अगर हम इसे देखें तो देखो बीच में इतना सा गैप है और देखो ये photo और आगे तक है यहाँ तक। तो अब ये जो है ना एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए हैं photo. अब इन दूसरे के एक दूसरे के ऊपर जो photo चढ़े हुए हैं इनको कैसे खत्म करेंगे, तो इसके लिए देखो तीनों लेयर को सेलेक्ट कर लें, शिफ्ट दबा के मैंने तीनों लेयर सेलेक्ट कर ली और इसके बाद हम चलते हैं एडिट में। एडिट में जाने के बाद देखो यहाँ मिलता है Auto Blend Layers. जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो देखो यहाँ पर मिलता है आपको देखो पेनोरमा। पेनोरमा मतलब के photo के बराबर में जो photo हो उनको किस तरह से ब्लेंड करेगा। और इसके बाद इसे ओके करें। ओके करने के बाद आप देखेंगे तो देखो ये देखिए ये photo बनके तैयार हो गया। देखो कंट्रोल डी प्रेस करें तो देखो ये photo बनके तैयार हो गया। देखिए आप एक photo बन गया, देखो इसका कंप्लीट एक photo. और देखो ये जो है ना ये सब जितने भी हैं ये सब मास्क कर दिए। देखो देखो इस तरह से ये देखिए आप। और इन तीनों लेयर की देखो यहाँ पर एक मर्ज लेयर बना दी इसने, जो कि जिसमें तीनों एक साथ रखे हैं, तो आपस में इसको ब्लेंड कर दिया, कलर भी ब्लेंड कर दिया और एक लेयर मर्ज भी कर दी। ठीक है, ऑटो ब्लेंड लेयर इस तरह से काम करता है। मैं ऑटो ब्लेंड लेयर का एक और एग्जाम्पल आपको दिखाता हूं। Auto blend layer colour correction भी ठीक करता है, तो चलिए मैं उसको भी करके दिखाता हूं। तो चलिए मैं यहाँ पर जो है इसको क्लोज कर दे रहा हूं और क्लोज करने के बाद हम फाइल को दोबारा खोलते हैं। अब की बार जो फाइल खोलेंगे वो देखो कौन सी फाइलें हैं। देखो ये दो फाइलें मैं खोल रहा हूँ, एक ये और देखो एक ये वाली फाइल, ये दो मैंने फाइल खोल ली। देखो यहाँ पर आपको देखो ये मेरे पास एक तो प्रियंका का photo है और देखो एक ये है और नाल्डो का photo. अब इसका फेस मुझे इसके ऊपर लगाना है, तो देखो वो ऑटो ब्लेंड लेयर से कितनी आसानी से कलर करेक्शन होता है वो दिखाता हूं मैं आपको। चलिए मैं इसको लेता हूं और देखो इसका कलर करेक्शन आप देख रहे हैं, इसका जो है मुझे ये यहाँ से photo ले लेता हूं मैं इतना। देखो इस तरह से मैं जो है ये लेसो टूल से आप बनाए, लेसो टूल से सिलेक्शन बनाना ये, और इसमें फेदर नहीं होना चाहिए, फेदर बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ये ध्यान रखें। लेसो टूल से आपने सिलेक्शन बनाया और सिलेक्शन बनाने के बाद में इसको उठाकर हम यहाँ ले चलते हैं। देखो प्रियंका वाले photo पे यहाँ लाके हमने रख दिया। अब इसको कंट्रोल टी दबाकर इसका साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं और यहाँ से हम इसकी ओपेसिटी कम कर देते हैं थोड़ी सी, जिससे कि ये दिखाई देता रहे कि कहाँ पर है। देखिए अब मैं इसको रखता हूँ देखो ऐसे, और देखिए इसको छोटा करते हैं ऐसे, और यहाँ पे आईज पे आईज रख दीजिए, बिल्कुल आईज के ऊपर आईज ऐसे, और देखिए और लिप्स पे लिप्स रख दीजिए, और इसके बाद इसे एंटर करें और यहाँ से ओपेसिटी इसकी जो है ऐसे फुल करते हैं ओपेसिटी। बस यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें कि अगर कोई एरिया ज्यादा है तो उसको इरेजर टूल से या ब्रश टूल से नहीं हटाना है, हटाना है तो सिर्फ लेसो टूल से या पॉलीगनल लेसो टूल से विदाउट फेदर, ठीक है, ये आप ध्यान रखें। चलिए इसको हम ऐसे करते हैं। उसके बाद देखिए हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, कंट्रोल दबाकर इस पर क्लिक कर दें, सेलेक्ट हो गया। और उसके बाद हम चलते हैं देखो यहाँ पर सेलेक्ट में, सेलेक्ट में जाने के बाद मॉडिफाई और यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। कॉन्ट्रैक्ट में आप 5 पिक्सल कर दीजिए, 5 पिक्सल अंदर हो जाएगा ये। और इसके बाद देखिए इसको हटा बंद कर दीजिए और इस वाली लेयर को यहाँ से जो ये बैकग्राउंड है इसका लेयर बना लीजिए डबल क्लिक करके, देखो लेयर बन गई और इसमें डिलीट कर दीजिए। बट डिलीट करके आपने कंट्रोल डी दबाना है, देखो ये डिलीट हो गया और इसको ऑन कर देना है। इसके बाद दोनों लेयर को सेलेक्ट करना है शिफ्ट प्रेस करके और उसके बाद एडिट में जाना है। एडिट में जाने के बाद यहाँ पर करना है ऑटो ब्लेंड लेयर और देखो अब की बार यहाँ पर पेनोरमा नहीं करना, अब की बार करना है स्टॉक इमेजेस। स्टॉक इमेजेस पे क्लिक करना है और उसके बाद इसको ओके करना है। जैसे ओके करेंगे तो देखो ये कलर करेक्शन देखिए प्रॉपर यहाँ पर कलर करेक्शन हो गया। जिस तरह की इसकी स्किन टोन्स थी प्रियंका की, वैसी स्किन टोन्स में देखो इसका कलर करेक्शन हो गया। और देखो इनका देखो रोनाल्डो का देखो किस तरह का कलर करेक्शन था, देखो इनका व्हाइट कलर था और देखो यहाँ पर ये येलो था, थोड़ा सा डार्क कलर था, तो देखो डार्क कलर हो गया, बस ये प्रॉपर कलर हो गया। तो अगर आप इस तरह से यूज करना चाहते हैं कहीं पर भी अपने फेस मॉर्फिंग के लिए तो यूज कर सकते हैं आपने यहाँ पर ऑटो ब्लेंड लेयर को, बात समझे। तो देखो मैंने दोनों यहाँ पर कवर कराया आपको, auto align लेयर और ऑटो ब्लेंड लेयर, तो दोनों के मैंने एग्जाम्पल भी आपको करके दिखाए और एग्जाम्पल भी मैं उम्मीद करता हूं कि अच्छे लगे होंगे आपको। और गाइज मैं जो वीडियो बनाता हूं ये आपको बता दूं, आज के मैं काफ़ी इस पे सर्च करता हूं कि किस तरह का एग्जाम्पल होना चाहिए, हर एक टूल का कोई ना कोई एग्जाम्पल सेट होना चाहिए, हर एक ऑप्शन का एग्जाम्पल सेट होना चाहिए, तभी मैं वीडियो बनाता हूं। तो गाइज कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और गाइज कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। गाइज अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट tutorial में, तब तक के लिए take care and bye bye.